चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा और प्रणाम। आज हम इस वीडियो के अंतर्गत चर्चा करेंगे चंद्रमा का 12 घरों में फलादेश क्या होगा जातक के ऊपर। इससे पूर्व हमने आपको मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु इत्यादि के ऊपर फलादेश का वीडियो दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहां जाकर के देख सकते हैं। मैं आपको यहां बता दूं कि चंद्रमा मन होता है। चंद्रमा वेदांत वेदों के हिसाब से चंद्रमा मनसो जातः, अर्थात चंद्रमा मन का कारक है। इसलिए जातक के ऊपर 3 लग्नों का प्रभाव विशेष तौर से फलादेश में देखने को मिलता है। लग्न जो कि जातक के जन्म समय पर डॉक्टर बताते हैं, आजकल पहले दाइयां बताती थी, उसी के मुताबिक लग्न निकाला जाता था। दूसरा चंद्र लग्न, चंद्र कुंडली, जहां पर चंद्रमा बैठा होता है उसे चंद्र लग्न कहते हैं। और जिस लग्न में चंद्रमा होगा जातक की वही राशि होती है। तीसरी चीज है, फलादेश करते समय जातक को सूर्य कुंडली भी देखना चाहिए। यह बात हम प्रायः अपने अनेक वीडियो में कर चुके हैं, क्योंकि तीनों कुंडलियों से जातक के जीवन में उसके ऊपर घटनाएं घटित होती हैं। फिलहाल हमारा विषय आज तो यही है कि 12 घरों में चंद्रमा का प्रभाव क्या होगा। आइए जानते हैं। चंद्रमा भगवान शिव का आभूषण है, इसलिए जो जातक भगवान शिव की उपासना करते हैं उनके लिए यह आभूषण शांति प्रदान करता है। और जिन जातकों के जीवन में तामसी आहार विहार रहन सहन है, उनके ऊपर ग्रहों का प्रतिफल बुरा होता रहता है। कभी बुरा होता है, कभी अच्छा होता है, उनके कर्म अनुसार उनको फल की प्राप्ति होती रहती है।
इस बात को मैंने इसलिए कह दिया कि आपका रहन सहन भी आपके सुख दुख में कारक बनता है। इसलिए उपासना की शैली, गुरु की कृपा, ये सब आपके घटनाक्रम में, भविष्य फल में बहुत बड़ा योगदान रखते हैं। तो अपना जीवन योगमय बनाएं, कोई भी ग्रह आपको बुरा फल नहीं दे पाएंगे। क्योंकि ग्रहों का खेल पूर्व जन्म के कर्म के अनुसार जीव के पीछे लगा हुआ है। ग्रह पंचभूतात्मक हैं, इसलिए पंचभूतात्मक प्रकृति रूपी शरीर के ऊपर ग्रहों का प्रभाव पड़ता रहता है, कभी अनुकूल कभी प्रतिकूल। तो जब जातक के जन्म कुंडली में चंद्रमा लग्न के अंतर्गत हो, यहां एक बात और कह दूंगा, वृश्चिक राशि में चंद्रमा यदि हैं तो नीच के होते हैं और वृष राशि में चंद्रमा उच्च के होते हैं। क्योंकि हम यहां पर केवल और केवल फलादेश को लेकर चल रहे हैं, अभी व्यक्तिगत रूप से भिन्न भिन्न राशियों में चंद्रमा का फलादेश क्या होगा हम अगले वीडियोस में आपको अक्षरशः क्रमशः देते रहेंगे, जैसा समय होगा। तो अब अगर चंद्रमा को देखें तो चंद्रमा चंचल भी होता है, चंद्रमा के ऊपर ग्रहों का प्रभाव बहुत जल्दी पड़ जाता है। चंद्रमा जिस व्यक्ति के साथ रहेगा उसका स्वभाव ग्रहण कर लेता है। एक बुध में भी ये आदत है और चंद्रमा में भी आदत है। ये नकल करने की बड़ी क्षमता रखते हैं, कॉपी करने की बड़ी क्षमता रखते हैं। जिनका चंद्र बल बढ़ा हुआ है वो किसी की भी कॉपी करने में बहुत जल्दी, मतलब एक्टर की तरह प्रभाव दिखाते हैं। तो जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में चंद्रमा लग्न के अंतर्गत होता है वह व्यक्ति थोड़ा कंजूस भी होता है। अगर अच्छा हुआ, चंद्रमा पर कोई राहु केतु शनि का प्रभाव ना हुआ तो जातक सुंदर तो होगा ही, साथ ही साथ कभी कभी कंजूसी करेगा। अच्छा, इसका महिला व्यक्तित्व की तरफ आकर्षण बड़ी जल्दी होता है, चंद्रमा का स्वभाव होता है। तो चंद्रमा की दृष्टि सप्तम है। चंद्रमा जिस राशि में बैठे होंगे उस राशि का प्रभाव भी चंद्रमा के ऊपर पड़ेगा। जैसे मान लीजिए चंद्रमा मंगल की राशि मेष या वृश्चिक में बैठे होंगे तो चंद्रमा जिद्दी स्वभाव वाले बनेंगे, वैसे ही जातक का स्वभाव भी जिद्दी होगा।
लग्न में चंद्रमा शुभ होने के कारण जातक को सब तरह के सुख देगा, लेकिन अशुभ होने के कारण श्वास, कफ इत्यादि के रोग भी देगा। चंद्रमा लग्न में होने पर जातक को दोनों प्रकार का फल देगा। शुभ अवस्था में चारों तरफ से खुशहाली, अशुभ अवस्था में चारों तरफ से कष्ट भी होता है। मेन स्वास्थ्य पर इसका प्रभाव बहुत बुरा पड़ता है। जब चंद्रमा लगन में हो तो ऐसे जातक को मां का सम्मान बहुत करना चाहिए, भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए। यही चंद्रमा द्वितीय घर जो कि धन भाव है, वहां चले जाएं तो वाणी का भाव भी है और कुटुंब का भाव भी है। शुभ चंद्रमा होंगे तो ऐसा जातक उदार होगा। दान, खिलाना पिलाना, लोगों के साथ मेल जोल रखना, वाणी के मृदुता के साथ अगले का स्वागत करना इसका स्वभाव होगा। लेकिन अगर चंद्रमा खराब होगा तो एकांत प्रिय भी बना देता है और चंद्रमा गुस्सेखोर भी बना देता है। अनावश्यक खर्च भी करवाएगा, क्योंकि दूसरा घर मृत्यु का भी है, स्त्री के जीवन साथी का मृत्यु का कारण भी बनता है। अतः बुरा चंद्रमा जीवन साथी के साथ स्वास्थ्य बाधा देगा, क्योंकि अष्टम दृष्टि, सप्तम दृष्टि अष्टम पर पड़ती है, इसलिए रोग कारक भी है, आयु का हंता भी है, जल से खतरा होता है, भय होता है। और चंद्रमा यदि तीसरे घर में होगा, तीसरा घर भाई बंधुओं का है, छोटे, ऐसी अवस्था में जातक की दो बहनें या दो भाई होते हैं, मतलब जातक का अपने भाई बंधुओं पर विशेष प्रेम रहता है, क्योंकि तीसरा घर पराक्रम का भी है। तो ऐसे में चंद्रमा कभी कभी अगर नीच का हो गया तो ये भाइयों के अधीन रहना पड़ता है इस व्यक्ति को, ऐसा ग्रंथकारों का भी कहना है। जातक अपने भाइयों के अधीन रहेगा, भाइयों की सेवा करने वाला होगा और जातक को दुख भी होगा, कर्जा, ऋण इत्यादि, रोग इत्यादि देने वाला भी बन जाएगा। जब चंद्रमा बुरा होगा तो, अच्छा होगा तो जातक को पराक्रम करने की क्षमता देगा और भाग्य तथा पुरुषार्थ को प्रबल बनाएगा। भगवान की, ईश्वर की आराधना में चंद्रमा संलग्न करेगा जब तीसरे घर में चंद्रमा होगा और शुभ होगा। और जब ईश्वर की आराधना कोई करता है तो उसके जीवन में अशुभता नष्ट हो जाती है। उसी प्रकार जैसे हवा से छिन्न भिन्न हो जाते हैं बादल, तो किसी भी समस्या को समाप्त करने की क्षमता अध्यात्म में है।
ऐसे जातक के मित्र बहुत होते हैं, परंतु वो कभी कभी मित्रों से विरोध कर लेता है, कर्जा और ऋण भी हो जाता है। मैंने देखा है अपने मित्रों के साथ उसने पैसे इत्यादि उधार लेने का स्वभाव बना लिया होता है। चंद्रमा पर अशुभ प्रभाव पड़ेगा तो हम पहले कह चुके हैं कि इसका विश्लेषण हम नेक्स्ट वीडियोस में जरूर करेंगे, लेकिन अभी हम आपको नॉर्मल फलादेश की चर्चा में ले चलते हैं। तीसरे घर का चंद्रमा शुभ अच्छा नहीं होता और ये पराधीनता देता है। जब चौथे घर में चंद्रमा आ जाएंगे तो चौथा घर चंद्रमा का अपना घर है, यहां आकर के चौथे घर में चंद्रमा जातक को तरह तरह के सुख से युक्त करेगा, मात्र सुख देगा, शयन, निद्रा, बिस्तर, घर, मकान, वाहन इत्यादि का सुख देगा। लेकिन अगर बुरे चंद्रमा हुए तो वाहन इत्यादि का सुख नहीं देगा। मां का स्वास्थ्य भी प्रायः खराब रहेगा, क्योंकि सप्तम दृष्टि पिता के व्यवसाय को भी देख रहा है। इसलिए जो पिता होंगे बड़े मेहनती होंगे, मेहनत करके अपने बच्चों का पालन पोषण किया होगा और बुढ़ापा उनका बहुत अच्छा नहीं बीतेगा। पिता त्यागी होंगे, शुभ कर्मी होंगे, अच्छा लोगों के साथ व्यवहार करके संसार में नाम करते हैं पिता। चतुर्थ घर का चंद्रमा ठीक करने के लिए हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन नॉर्मल सी बात करते हैं कि गौ मां, गंगा मां और जननी अपनी मां, इनकी सेवा जब लगातार आप करते रहेंगे तो आप के जीवन में चंद्रमा हानि नहीं देंगे। चंद्रमा पंचम भाव में क्या फलादेश करेंगे? पंचम भाव में सूर्य का प्रभाव बड़ा प्रबल होता है। चंद्रमा भी पंचम भाव में आकर के बुरा नहीं फल करते, लेकिन अगर चंद्रमा पंचम में हो तो कन्या संतान अधिक होती है। कभी कभी कन्याएं ही ज्यादा होती हैं, पुत्रियां होती हैं, पुत्र कम होते हैं। हाँ, ऐसा जातक जीवन में उदार मना होता है, दानशील होता है, भिन्न भिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों में रुचि रखने वाला जातक होता है, संतान का पालन पोषण, संतान को शिक्षा दीक्षा देने में, दिलाने में बहुत महारत होती है। मेहनत करके, परिश्रम करके अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देते हैं। पंचम भाव में चंद्रमा यदि बुरा है तो पेट का रोग दे देगा, पेट निकल आता है। चंद्रमा पंचम भाव में यदि प्रभावित है तो बुखार, हड्डियों में पीड़ा, उदर में पीड़ा, बड़े भाई बहनों के साथ विचारों में भिन्नता देखने में आता है। परंतु ये व्यक्ति उदार होता है, सहखर्च होता है, किसी तरह की इसमें कोई गुंजाइश नहीं होती। कभी कभी ये प्रेमी हो जाते हैं, क्योंकि चंद्रमा पंचम भाव में प्रेम का प्रतीक भी है। शुभ चंद्रमा प्रेम, विवाह इत्यादि की तरफ जातक को आकर्षित कर लेता है। जातक को प्रेम रोग भी लग जाता है। यदि शुक्र की युति हो जाए तो फिर कहना ही क्या, ऐसा जातक जो है फिल्म इंडस्ट्री वगैरह में अपनी किस्मत आजमाता है, सफलता भी प्राप्त करता है। यदि चंद्रमा क्रूर ग्रहों से, शत्रु ग्रहों से पीड़ित ना हो तो ऐसा व्यक्ति सिनेमा जगत में, पत्रकारिता इत्यादि में, मीडिया लाइन में सफल हो सकता है। चंद्रमा छठे आ जाए तो छठा घर नैसर्गिक रूप से रोग और शत्रु का है। छठे घर में चंद्रमा का होना ये दर्शाता है कि ननिहाल पक्ष से चंद्रमा की यदि कंडीशन अच्छी ना हुई तो ननिहाल पक्ष से बैर भाव रखता है। मौसी, छोटी मौसी वगैरह से बैर भाव रख सकता है। लेकिन चंद्रमा यदि अच्छा है तो मौसी अधिक होंगी, छोटे मामा से विशेष स्नेह प्राप्त करेगा ऐसा जातक, ननिहाल पक्ष से सुख भी प्राप्त करेगा। अगर चंद्रमा खराब है तो रोग, शत्रु पीड़ा और भय इत्यादि भी देता है, खर्च बहुत ज्यादा देता है, ऋण भी दे देता है। तो अब आपको जन्म कुंडली में यह देखना है कि आपका चंद्रमा है किस पोजीशन में। आगे हम चर्चा करेंगे। चंद्रमा सप्तम भाव में आ जाए तो सप्तम भाव में चंद्रमा चंचल बनाता है, अनुराग देता है स्त्रियों के प्रति चंद्रमा। ऐसे जातक की स्त्री सुंदर होगी। सुशीलता की कंडीशन तो तब पता लगेगी जब दूसरा घर, अष्टम घर अच्छा होगा। बाकी चंद्रमा अगर सातवें घर में है तो पत्नी सुंदर मिलेगी चंद्रमा की तरह। व्यापार में इस व्यक्ति को पार्टनरशिप में भी लाभ होगा। ऐसा जातक शांत सौम्य स्वभाव का होता है। शुभ ग्रह की अवस्था में खान पान, रहन सहन, अच्छा पहनना ओढ़ना, फैंसी जीवन बिताना, सुख समृद्धि की तरफ चलना, हवाई यात्राएं इत्यादि, देश प्रदेश की यात्राओं में लगातार इसका जीवन लगा रहता है। प्राय ऐसे लोग मार्केटिंग वगैरह में अच्छी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सातवें घर का चंद्रमा प्रभावित ना हुआ तो शुभ देगा फल, और अगर प्रभावित हुआ तो इसका अशुभ फल क्या होगा? पत्नी को रोगी बनाएंगे, जातक स्वयं रोगी हो सकता है, बीपी लो कभी हाई होगा, मन अशांत होगा, भय उत्पन्न करेगा जातक में। सप्तम स्थान का चंद्रमा यदि अशुभ है, खराब है, तो प्रायः मैं यही कहूंगा कि ननिहाल पक्ष को अपने पक्ष में रखें और ननिहाल से रिश्ते बनाए, अच्छे रखें, ससुराल से बिगड़ने मत दें। पत्नी का ख्याल रखें, पत्नी की हाँ में हाँ मिलाएं। वैसे भी पत्नी की हाँ में हाँ मिलाने से जीवन में थोड़ी सुचिता, शांति, मिठास आ जाती है। अब चंद्रमा अष्टम चला जाए तो यहां एक बात कहता हूं, अगर कर्क का चंद्रमा अष्टम है तो बुरा असर नहीं देगा, परंतु यदि अन्य राशियों में है तो स्वास्थ्य के प्रति सचेत रखना चाहिए स्वयं को। चंद्रमा अष्टम में शारीरिक हानि देता है। हाँ, अष्टम में चंद्रमा राहु इत्यादि के साथ होगा तो दिन में जन्म होने पर इस व्यक्ति को कोई भय नहीं होगा। अब चंद्रमा अष्टम स्थान पर होने से सप्तम दृष्टि कुंभ जो अपने कुटुंब पर देखता है, ऐसी अवस्था में कुटुंब के पालन पोषण में चंद्रमा की कमजोर स्थिति में वह व्यक्ति बहुत ज्यादा सफल नहीं हो पाएगा। अपने स्वास्थ्य से, संपत्ति से कहीं ना कहीं अष्टम चंद्रमा जातक को दुखी रखता है।
अच्छा चंद्रमा हुआ तो जलीय यात्राएं, विदेशी यात्राएं, उनसे लाभ, विदेशी महिलाओं से लाभ देगा, कुटुंब खुशहाल होगा। बुरा चंद्रमा इसका विपरीत परिणाम देगा। चंद्रमा नवम चले जाए तो चंद्रमा की स्थिति समुचित अच्छी हो जाती है। नवम घर चूंकि बृहस्पति का है और यहां चंद्रमा जब आएंगे तो जातक को संतुलित कर देंगे गुरु कृपा से। ऐसे जातक को गुरु कृपा जरूर अपने जीवन में उतारनी चाहिए, संतों के आश्रय में रहना चाहिए। सफलता तभी आपको लंबी मिलेगी, नहीं तो आपकी सफलता कमजोर पड़ जाएगी। चाहे यहां चंद्रमा खराब भी हो तब भी गुरु कृपा इस पर बनी रहेगी। भाई, बंधु, छोटे और कुटुंबी जन और रिश्तेदार संबंधी इस व्यक्ति से बहुत प्रसन्न रहते हैं। नवम में चंद्रमा कभी कभी पीलिया हो जाता है, ऐसे लोगों को पीलिया रोग से पीड़ित हो सकते हैं। और हां, कमर में दर्द इत्यादि, जब चंद्रमा बुरा होगा तो सेहत में थोड़ा ढीलापन देगा, अस्वस्थ रखेगा। ऐसी अवस्था में उपाय वगैरह करना चाहिए, लेकिन इस उपाय के वीडियो हम अगले विभाग में देंगे। अभी तो समय केवल फलादेश का है, इसलिए मैं फलादेश ही कर रहा हूं। पिता के घर में चंद्रमा यहां बैठा हुआ पिता के साथ अच्छे तालमेल रखेगा। कुल मिलाकर के नवे घर में चंद्रमा शिक्षा दीक्षा के प्रति भी अच्छा रहेगा। अगर कोई बुरा ग्रह नहीं देख रहा है तो इसका परिणाम अच्छा देखा है मैंने। मैं बार बार कहता हूं तो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि मैंने 35 वर्ष इसी में गुजार दिए, पूरी जिंदगी ज्योतिष में। एक तो होता है प्रैक्टिकल, एक होता है पढ़ाई। तो मैंने जब पढ़ाई के बारे में समय देखा तो था नहीं, और प्रैक्टिकल के लिए हमारे पास समय था, और मैं प्रैक्टिकल ही उतरा, क्योंकि साधना भूमि रही। जीवन में हमने इष्ट साधना में अपने आप को लगाए रखा, कथा में, हरि कथा में लगाए रखा, इसलिए उस कथा का प्रभाव, संतों का प्रभाव ऐसा रहा कि हमें अंतः प्रेरणा मिलती रही कि हम किसी भी व्यक्ति के बारे में उसका बखिया उधेड़ देते थे, उसकी जन्म कुंडली देख करके। ये गुरु कृपा है।
आगे मैं अपना परिचय दूंगा जरूर आपको विशेष तौर से। दसम घर में चंद्रमा अगर चले जाएं तो सप्तम दृष्टि से मां के घर को देखेंगे। चंद्रमा यदि अच्छे हुए तो मां का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, पर पिता का स्वास्थ्य खराब कर देगा जब बुरे चंद्रमा होंगे तो। व्यापार, दूध, पानी, कपड़ा, रुई, घी, तेल इत्यादि से लाभ देगा। ऐसा व्यक्ति दौड़ भाग वाले काम करता है, मार्केटिंग, सेल्समैनी इत्यादि में अगर डाउन हुआ तो चंद्रमा दसम घर में व्यवसाय को सुदृढ़ता देगा, मजबूती देगा। वाहन, मकान, अच्छा रहन सहन, ये सब चीजों की व्यवस्था चंद्रमा अच्छी देगा। चंद्रमा 11वें घर में आ जाए। हम आपको यहां एक बात और कह देते हैं, जन्म कुंडली में तीसरा, छठा और 11वां ये तीनों घर त्रिषडाय कहे जाते हैं। तीसरे से जो हम देखें तो और छठे से हम देखें तो 11वें घर, ये तीनों त्रिषडाय हैं। इसलिए चंद्रमा जब यहां आएगा तो मौलिक रूप से धन तो देगा, पर स्वास्थ्य का नुकसान करेगा। संतान, पुत्र संतान, कन्या संतान, अब ऐसी अवस्था में कन्याएं जरा ज्यादा होंगी, पुत्र जैसे बेटा एक होगा तो बेटियां दो होंगी। जातक के पास आमदनी का जरिया अच्छा होता है, जातक के पास धन संपत्ति अच्छी आती है, वैभव संपन्नता, उच्च का चंद्रमा, शुभ चंद्रमा, शुभ ग्रहों की युति से वैभव संपन्नता देंगे। लेकिन अगर चंद्रमा पर कोई बुरा असर है तो स्वास्थ्य हानि जरूर करेंगे। बड़े भाई और बड़ी बहन, बड़ी बहनों की संख्या ज्यादा होती है। बड़ी बहन के साथ बुरे चंद्रमा के समय अच्छा बर्ताव करें, आपका चंद्रमा शुभ फल देने लग जाएगा। बाकी चंद्रमा 11वें घर में धन संपत्ति, वैभव, सुख इत्यादि देगा। 12वें घर में चंद्रमा खर्च ज्यादा देगा। जातक को घर, मकान, जायदाद अपने हाथ बनाना पड़ेगा, स्वयं बनाना पड़ेगा। पैतृक संपत्ति मिलेगी लेकिन वो नया मकान अपने हाथ से जरूर निर्माण करेगा। जीवन में खर्च करने से 12वें चंद्रमा डरता नहीं है। दुश्मन बहुत होते हैं अंदरूनी, वही दुश्मन वही दोस्त। ऐसी कंडीशन बड़ी खराब होती है जब आदमी के पास ना मित्र का पता चले ना शत्रु का।
शत्रु ही मित्र लगते हैं और कभी कभी मित्र ही शत्रु बन जाते हैं। 12वें घर में चंद्रमा जब हो तो जातक को अपने बिस्तर को साफ सुथरा रखना चाहिए, स्वच्छ रखना चाहिए। भगवान शिव की उपासना करने से भी लाभ होगा, तब खर्चे की कंडीशन थोड़ी ठीक हो जाएगी। और ऐसा जातक मीठा बोलेगा, मीठा बोल करके व्यापार इत्यादि में सफलता हासिल करेगा। पत्नी के साथ सुख होगा, लेकिन अगर चंद्रमा बुरा होगा तो पत्नी की दवाइयां आती रहेंगी। खैर, हमने 12 घरों तक चंद्रमा के बारे में फलादेश जो अनुभव था वो किया। अब आपको बताना है कि कैसे लगे ये वीडियो। अब एक वीडियो हमें अभी आपको और देना है, वो है सूर्य का 12 घरों में प्रभाव। अब तक मैंने 7 ग्रहों के वीडियो दे दिए हैं। केतु का वीडियो मैंने क्यों नहीं दिया? क्योंकि केतु का स्वभाव प्रायः राहु के साथ मिलता जुलता है, इसलिए नहीं दिया। लेकिन कुछ कारणवश हम देंगे भी केतु का वीडियो भी, परंतु इससे बाद आपको सूर्य का फलादेश का वीडियो मिलेगा। ज्योतिष के अन्य तथ्यों पर लगातार हम आपके साथ भिन्न भिन्न विषयों पर जानकारी देने का प्रयत्न करते रहते हैं। आपको किस जानकारी में ज्यादा रुचि है, किस विषय में ज्यादा रुचि है, हमें वह जरूर बताएं। इसी के साथ हम आपके साथ लेते हैं विदा। पुनः मिलेंगे, तब तक सभी को नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।